हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से चैप्टर नंबर वन नंबर सिस्टम से लिया गया है। इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है और इसे कैसे बनाएंगे। क्वेश्चन है हमारे पास, locate square root two on the number line, यानी कि स्क्वायर रूट टू जो है इसको number line पर रिप्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा देखेंगे इसमें कि हम कैसे उसको बनाएंगे, फिर इसको हम कंस्ट्रक्ट करेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए कि ये कोई स्क्वायर है आपके पास, ओ ए बी सी, ठीक है। ये क्या है, कोई स्क्वायर है आपके पास, और इस स्क्वायर का जो साइड्स है वो वन वन यूनिट का है। कितने का है, वन वन यूनिट का है। तो ये जो डायगोनल है हमारे पास ओ बी, इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक। तो इसकी वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे बाय पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है, देखो पाइथागोरस थ्योरम ये कहता है कि हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ठीक। हाइपोटेनियस ये है हमारे पास, बेस ये है हमारे पास, और जो हमारा परपेंडिकुलर है वो ये है हमारे पास, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम एच, वी और पी ना रख करके इनकी साइडों का नाम रखेंगे। जैसे कि यहाँ पर जो हाइपोटेनियस है हमारे पास वो है ओ बी, क्या है, ओ बी। तो ये हो जाएगा हमारा ओ बी का whole square is equal to, base है हमारा ओ ए, तो इधर हो जाएगा ओ ए का होल स्क्वायर, और परपेंडिकुलर है हमारे पास ए बी, तो ये हो जाएगा ए बी का होल स्क्वायर, ओके, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं पाइथागोरस थ्योरम। क्या, हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो इसी का हम इस्तेमाल करेंगे। सॉल्यूशन। सो यहाँ पे सबसे पहले हम कुछ राइट कर लेते हैं। Consider a unit square O A B C, okay. ये हमारा स्क्वायर है, क्या है ये, ये हमारा स्क्वायर है, इसका नाम क्या है, ओ ए बी सी। इसको हमने कंसीडर कर लिया with each side one unit in length. तो क्या हो गया हमारे पास, consider a unit square O A B C with each side one unit in length, then by using Pythagoras theorem Then by using Pythagoras theorem, तो पाइथागोरस थ्योरम में हम इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। O B square is equal to O A square plus A B square. अब देखो इधर अगर हम स्क्वायर को रिमूव कर दें तो इधर आ जाएगा स्क्वायर रूट, तो ये हो जाएगा O B is equal to O A square plus A B square और होल स्क्वायर रूट। ओ ए की वैल्यू हमने लेट कर रखा है वन यूनिट, ए बी की वैल्यू हमने लेट कर रखा है वन यूनिट, तो यहाँ पे पुट कर देंगे one whole square plus one whole square. तो फर्दर इनको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखो one square one plus one square one, तो ये क्या आ जाएगा one plus one two unit आ जाएगा। कितना आ जाएगा one plus one square root two, ठीक। तो ये हो गया हमारा यहाँ पर ओ बी की वैल्यू, इधर क्या आ गया स्क्वायर रूट टू। तो अब हम चलते हैं इसका फिगर बनाते हैं और उसमें रिप्रेजेंट करते हैं स्क्वायर रूट टू को। तो चलिए अब हम स्क्वायर रूट टू को number line पर रिप्रेजेंट करते हैं। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये हमारा स्केल है, देखो यहाँ पर ये सेंटीमीटर है और ये वाला इंच है, तो मैं एक इंच को एक यूनिट मान रहा हूँ और इस प्रकार से मैं क्या करूँगा, देखो यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा, ये मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी, ओके। अब यहाँ बीच में हमारा रहेगा जीरो, ठीक है, यहाँ पे रहेगा माइनस वन, यहाँ पे रहेगा माइनस टू, इधर रहेगा प्लस वन, इधर रहेगा प्लस टू, ठीक है, ये हमारा जीरो। तो अब इनकी नंबरिंग कर लेते हैं। देखो ये हो गया हमारा zero plus one plus two minus one minus two, और भी आप ले सकते हैं जैसे कि प्लस थ्री माइनस थ्री, लेकिन इतने से ही हमारा जो है फिगर बन जाएगा, तो हमें ज़्यादा नंबर्स लेने की ज़रूरत नहीं है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि ये जो जीरो है यहाँ पर एक परपेंडिकुलर इंटरसेक्टिंग लाइन ड्रॉ करेंगे। एक होता है हम प्रोटेक्टर का यूज करके 90 डिग्री की लाइन बना लें, दूसरा होता है हम कंपास का यूज करके 90 डिग्री की लाइन बना लें, और तीसरा होता है सेट स्क्वायर का यूज करके हम 90 डिग्री की लाइन बना लें। तो यहाँ पर मैं कंपास यूज करूँगा, ठीक है, इसका यूज करके 90 डिग्री की लाइन बनाऊंगा। तो सबसे पहले देखो क्या करना होता है, ये आपका कंपास है, ये इसका पिन टिप है और ये इसका पेंसिल टिप है। हम क्या करेंगे, इस पिन टिप को जीरो पर रखेंगे और कोई भी रेडियस लेकर के एक सेमी सर्किल ड्रॉ कर देंगे, यानी कि एक आर्क ड्रॉ कर देंगे।
तो ये हमने कोई भी रेडियस लेकर के एक आर्क ड्रॉ कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इस डिस्टेंस को चेंज नहीं करेंगे, यहाँ से दो कट लगाएंगे, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ठीक है। ऐसे हमने दो कट लगा दिया। अब हम क्या करेंगे कि इन्हीं दो कट से एक आर्क ड्रॉ करेंगे इधर और एक आर्क ड्रॉ करेंगे इधर से। तो आप देखेंगे कि ये दोनों आर्क एक दूसरे को इस पॉइंट पर कट कर रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इन पॉइंट्स को मिलाती हुई एक लाइन को ड्रॉ कर देंगे और ड्रॉ करने के बाद में ये हमें 90 डिग्री मिल जाएगा, ठीक है। अब आप ध्यान से देखना कि इधर आपको एक यूनिट लेना था और इधर आपको एक यूनिट लेना था। तो जब हमने इंच लिया था तो इसी स्केल से हम वन यूनिट जो है यहाँ पर ऐसे कट कर लेंगे, तो हमारा वन यूनिट जो है वो यहाँ पर आएगा इस पॉइंट पर, ठीक है, थोड़ा सा नीचे। अब क्या करेंगे कि इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे। कौन कौन से पॉइंट को देखो, ये हमारा हो जाएगा ए, ये हमारा हो जाएगा ओ और ये हमारा हो जाएगा बी। तो इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे। तो अब हम ओ और बी को मिला देंगे, ये हमारा हो गया लाइन ओ बी। यही जो लाइन ओ बी है हमारा, यही हमारा स्क्वायर रूट टू के इक्वल है, ठीक है। अब हम इस कंपास से ओ और बी के बीच के डिस्टेंस को कट कर लेंगे और इससे एक आर्क ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। तो ये आर्क हमारा कुछ ऐसे होगा, ठीक है, ये हो गया हमारा आर्क। किसकी हेल्प से? ओ बी की हेल्प से। तो मान लीजिए कि ये जो आर्क है आपका पी पॉइंट पर कट कर रहा है। किस पॉइंट पर? पी पॉइंट पर। ये जो ओ बी की जो डिस्टेंस होगी वो ओ पी के डिस्टेंस के इक्वल होगी। मैं आपको मेजर करके दिखा देता हूँ। देखो जैसे ये हमारा कंपास है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है ओ बी और ये क्या है ओ पी, दोनों क्या है इक्वल है। तो यहाँ पर यही जो ओ पी डिस्टेंस है वो इक्वल होगी ओ बी के और यही इक्वल टू होगी स्क्वायर रूट टू के। तो मीन्स ये वाली डिस्टेंस कितना है, स्क्वायर रूट टू के इक्वल है। अब ये ओ पी डिस्टेंस जो है इसको हम हाईलाइट कर देंगे। देखो ओ पी डिस्टेंस हमारा यहाँ से लेकर यहाँ तक है, ये वाला पॉइंट यहाँ से लेकर के यहाँ तक ओ पी डिस्टेंस है, यही हमारा स्क्वायर रूट टू के इक्वल है। तो इसको क्या करेंगे, हाईलाइट कर देंगे। क्या करेंगे, हाईलाइट कर देंगे। तो आपको दिख रहा है। तो देखो अब हम आंसर में लिख सकते हैं then P corresponds to square root two on the number line, on the number line. Okay, तो लास्ट में हमारा आंसर क्या हो जाएगा, then P correspond to square root two on the number line. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो आप चाहें तो इसे राइट डाउन कर लें या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।